नमस्ते दोस्तों ओल्ड इज़ गोल्ड में आपका स्वागत करता हूँ। स्वास्थ्य संबंधी चर्चा के अंदर मैं आज आपको सतावरी के विषय में बता रहा था। भाग एक मैंने संपूर्ण किया, उसमें आपको सतावरी के बहुत गुण बताए। अब मैं इसका सेकंड भाग में आपको बताता हूँ, खूब ध्यान से सुनेगा। अब ये हाँ मैं बता रहा था आपको स्वप्न दोष। स्वप्न दोष के अंदर 250 मिलीलीटर ताजी सतावरी की जड़ का चूर्ण और 250 ग्राम मिश्री के, के साथ पीस करके 6-7 ग्राम की मात्रा 250 मिलीलीटर दूध के साथ सुबह शाम रोगी को देने से स्वप्न दोष दूर होकर शरीर मजबूत बनता है। <clears throat> ये एक <clears throat> बहुत महत्वपूर्ण ये नुस्खा है और ये बीमारी भी बहुत लोगों को है, तो मैं इसको दोबारा बोलता हूँ, स्वप्न दोष नाइटफॉल। आप इसको ध्यान से सुनिएगा। 250 एम एल सतावरी की जड़ का चूर्ण और 250 ग्राम मिश्री, इनको पीस करके और 6 से 7 ग्राम की मात्रा 250 एम एल गाय का दूध, इसके साथ में सुबह शाम रोगी को खिलाने से स्वप्न दोष ठीक होकर शरीर <clears throat> मजबूत बनता है। अगला इसका जो फायदा है, मूत्र विकार के अंदर सतावर और गोखरू इनका शरबत बना के पीने से पेशाब संबंधी कई रोग ठीक होते हैं। जिनको पथरी बन जाती है शरीर में, उसको अस्मरी भी बोलते हैं, पथरी बन जाती है तो 20 से 50 ग्राम सतावरी के रस में बराबर गाय का दूध मिलाकर पीने से गुर्दे की पथरी जल्दी से गल करके पेशाब के रास्ते बाहर आ जाती है। ये बहुत कीमती नुस्खा है, मैं दोबारा बताता हूँ। हाँ, मैं दोबारा बताता हूँ आपको। हाँ देखिए, जिनको पथरी होती है तो 20 से 50 ग्राम सतावरी का रस और उतना ही गाय का दूध, इसको मिलाकर दोनों टाइम पिलाने से गुर्दे की पथरी बहुत जल्दी गल करके और पेशाब के रास्ते बाहर आ जाती है। डायबिटीज के अंदर 20 ग्राम सतावरी के रस को 80 ग्राम दूध में मिलाकर पीने से डायबिटीज में लाभ होता है और रोग ठीक होता है। जिनको पित्त प्रकृति होती है और प्रदर होता है तो 10 से 20 ग्राम सतावरी के रस में एक चम्मच शहद मिलाकर सुबह शाम पीने से बहन बेटियों को जिनको पित्त की बीमारी भी होती है और प्रदर होता है तो उनको आराम मिलता है। जिनको शरीर में दर्द भी होता है और बुखार आता है, इसको बोलते हैं वात ज्वर।
वात ज्वर के अंदर 100 ग्राम सतावर और गिलोय के रस में थोड़ा गुड़ मिलाकर खाने से दोनों के 50 से 60 एमएल काढ़े से दो चम्मच शहद मिलाकर पीने से वात ज्वर खत्म होता है। कईयों को शरीर के अंदर कोई गलत दवा खाने से विष बन जाता है तो सतावरी की जड़ का रस दूध में मिलाकर पीने से कोई चढ़ा हुआ जहर होता है बॉडी के अंदर तो वो ठीक हो जाता है, खत्म हो जाता है। शरीर का शक्तिशाली होना, यानी कि ये जो शरीर है, ये शक्तिशाली कैसे हो, ये मैं आपको बता रहा हूँ। सतावरी को पकाकर खाने या सतावरी के चूर्ण की खीर बनाकर सेवन करने से शरीर में ताकत की वृद्धि होती है। लगभग दो दो सौ ग्राम की मात्रा में सतावर और अश्वगंधा, इनका चूर्ण बना लें। इस चूर्ण को 6 ग्राम की मात्रा में 500 सौ दूध में डालकर इतनी देर तक उबालें कि दूध आधी मात्रा में ही रह जाए। अब इस बचे हुए दूध में लगभग 20 ग्राम मिश्री डालकर इसको पी जाएँ। इसका सेवन 40 दिन तक लगातार करने से शरीर शक्तिशाली बनता है और सतावरी के घी से मालिश करने से भी शरीर शक्तिशाली बनता है। मैं इस नुस्खे को दोबारा बोलता हूँ। शरीर को शक्तिशाली बनाने के लिए, मज़बूत बनाने के लिए सतावरी को पकाकर और खाने या सतावरी के चूर्ण की खीर बनाकर खाने से शरीर में ताकत होती है। अब इसका जो तरीका ये लिखा है कि दो दो सौ ग्राम सतावरी 200 ग्राम लो, अश्वगंधा 200 ग्राम लो, इनका आप पाउडर बना लें और इस पाउडर में से 6 ग्राम की मात्रा आधा किलो दूध के अंदर डाल देवें और उसको मंद अग्नि पे आप गर्म करते रहें। इतना गर्म करें कि दूध आधा रह जाए और जब ये आधा दूध रह जाए तो इसके अंदर 20 ग्राम मिश्री का पाउडर डाल के और पिलावें। ये प्रयोग अगर 40 दिन करेंगे तो ये लिखते हैं कि इससे शरीर शक्तिशाली बनता है। और शतावरी का जो घी होता है, इससे शरीर पे मालिश करने से भी पौरुष शक्ति बढ़ती है। शतावरी का घी किस तरह बनाया जाता है, मैं बना सकता हूँ शतावरी का घी, लेकिन ताजा शतावरी आएगी तब उसका बनेगा शतावरी घी। इसको सिद्ध करके और इसका घी बनाया जाता है और वो खाली शरीर पे मालिश करने से ही आदमी के अंदर पौरुष शक्ति पैदा होती है। अम्लपित्त वाले को शतावरी चौदह से बीस एम एल जड़ की ताजा रस शहद के साथ दो बार देने से एसिडिटी ठीक होती है।
जिनको अपस्मार की बीमारी है तो 12 ग्राम सतावरी की जड़ का चूर्ण दूध के साथ दो बार देने से मिर्गी का आना बंद होता है। मिर्गी के रोग में बड़ी काम की चीज़ है। परिणाम शूल के अंदर 30 ग्राम सतावरी का जड़ का चूर्ण दूध के साथ दिन में दो बार देने से परिणाम शूल ठीक हो जाता है। बुखार के अंदर 6 एम एल सतावरी की जड़ का रस बराबर मात्रा में गिलोय के रस तथा गुड़ के साथ दिन में तीन बार रोगी को देने से बुखार ठीक हो जाता है। मूत्राघात के अंदर 25 ग्राम शतावरी की जड़ का चूर्ण और ढाई सौ एम एल दूध के साथ दो बार रोगी को देने से मूत्राघात यानी कि पेशाब के साथ धातु का जाना बंद होता है। इसको दोबारा बोलता हूँ। बहुत से कहते हैं कि हमारे पेशाब में धातु जाता है, पेशाब में सफ़ेद जाता है। उनके लिए ये बड़ा काम का नुस्खा है। जो वीडियो सुनेंगे तो लाभ उठाएँगे, नहीं सुनेंगे तो मैं कुछ नहीं कर सकता। इसके लिए 26 ग्राम सतावड़ी की, सॉरी 26 ग्राम सतावर की जड़ का चूर्ण 250 ml 250 ml दूध के अंदर आप पकाएँ और दो बार रोगी को देने से पेशाब के साथ जिनका धातु जाता है वो बंद हो जाता है। ये प्रयोग एक महीना, दो महीना कर सकते हैं। आँखों के लिए 12 से 20 ग्राम शतावरी को सिद्ध किया हुआ दूध अदरक के रस के साथ दिन में दो बार देने से आँखों के सारे रोग ठीक होते हैं। रक्त पित्त के अंदर 100 से 200 ml सतावरी की जड़ तथा गोखरू से सिद्ध किए दूध में दो बार देने से रक्त पित्त का रोग ठीक होता है। नपुंसकता नपुंसकता के अंदर 10 ग्राम से 20 ग्राम शतावरी के चूर्ण को मिश्री मिले हुए दूध में सुबह और रात को लेने से ये लिखते हैं ग्रंथ का नपुंसकता दूर होती है और शरीर की कमज़ोरी भी दूर होती है। कितना सरल नुस्खा है। 10 से 20 ग्राम शतावरी का चूर्ण और मिश्री मिले हुए गाय के दूध के साथ लेने से सुबह शाम कमज़ोरी और नपुंसकता ठीक होती है। ये प्रयोग इकतीस से इकतालीस या इकसठ दिन तक कर सकते हैं। जिनको दस्त आते हैं तो शतावरी का चूर्ण बनाकर 10 पंद्रह ग्राम लेने से चीनी के साथ, दूध के साथ पीने से रोगी को दस्त और धातु की बीमारी से छुटकारा मिलता है। ये धातु स्राव को रोकने की बहुत प्रमुख दवा है शतावरी। हाँ 10 से 20 ग्राम शतावरी चूर्ण को सुबह शाम चीनी और दूध में पेय बनाकर लेने से लूज मौसम जो होते हैं वो ठीक हो जाते हैं। प्रदर रोग स्त्रियों के लिए सतावरी के रस को शहद के साथ मिलाकर पिलाने से प्रदर ठीक होता है। चौदह से अट्ठाईस एम एल सतावरी का रस से दिन में दो बार पिलाने से भी प्रदर में आराम मिलता है। सातवें महीने के गर्भ के विकार सतावरी और कमल नाल को बराबर लेकर पीसे और गाय के दूध के साथ स्त्री को सेवन कराने से और कैत सुपारी की जड़, पान की खील और शक्कर और मिश्री को पानी के साथ काढ़ा बनाकर दूध में घोलकर पिलाएँ। इससे सातवें महीने के गर्भ के रोग ठीक हो जाते हैं। लिंग वृद्धि। अब सतावरी में तो गुण ही गुण भरे हैं, मैं भी क्या करूँ? देखिए, ये लिखा है लिंग वृद्धि। हाँ सुनिए आप इसको। सतावरी, अश्वगंधा, कूट, जटामांसी और कटेली। सतावरी, अश्वगंधा, कूट, जटामांसी और कटेली, इनके फलों को चार गुने दूध में मिलाकर और तेल सिद्ध करके, पका करके, तेल सिद्ध करके उस तेल की 10 मिनट अगर मसाज करेंगे तो ये लिखते हैं कि लिंग की लंबाई भी बढ़ सकती है और बढ़ जाती है। इसका तेल सिद्ध करके बनाना पड़ता है। सतावरी का तेल जो बाजार में आता है तो वो कोई सही चीज नहीं होती। एक बार इसको फिर बोल देता हूं, देखिए, सतावरी और अश्वगंधा और कूट और जटामांसी और कटेली, ये एक, दो, तीन और चार चीजें हुई। तो इनको बराबर मात्रा में लेकर के और दूध के अंदर मिलावें। दूध भी डलेगा और तेल भी डलेगा कढ़ाई के अंदर, और उसको गर्म करते रहने के बाद जब दूध खत्म हो जाएगा और सिर्फ तेल रह जाता है तो वो तेल बन गया, यूं मान लो। उस तेल की लिंग के ऊपर मसाज करने से लंबाई बढ़ती है। मोटाई नहीं लिखा, सिर्फ लंबाई लिखा है, जो लिखा है वही बोलूंगा मैं। हाँ, इसका अगला प्रयोग स्त्री के स्तनों में दूध की वृद्धि के लिए सतावरी की जड़ का चूर्ण और मिश्री मिलाकर खिलाने से दूध की वृद्धि होती है और मासिक स्राव के बाद आई कमजोरी भी ठीक होती है। हिस्टीरिया रोग की ये बहुत अच्छी दवा है। कई बहन बेटियों को, भाइयों को हिस्टीरिया होता है तो सतावरी दो चम्मच इसकी जड़ का रस एक कप दूध के अंदर मिला के और दो टाइम इकतालीस दिन पिलाने से मिर्गी के रोगी को लाभ मिलेगा। दोस्तों, मैंने आज आपको दो पार्ट के अंदर सतावरी, का क्या गुण है, क्या नहीं है, इसके साइड इफ़ेक्ट नहीं के बराबर हैं। ये इतने बहन बेटियों के लिए ये ये पहली दवा ऐसी जड़ी बूटी है जिसके नहीं के बराबर साइड इफ़ेक्ट है। यूँ मान के चलिए है ही नहीं। सतावरी ये एक रसायन है और शरीर के पूरे रोगों को ठीक करने की शक्ति सतावरी के अंदर होती है। मैं जब जंगल के अंदर घूमता था तो मैं सतावरी की जड़ें खुद निकाल के लाता था या किसी को कह देता, दस, दस उस वक्त दस रुपए की कीमत थी, दस का नोट देता, बेटा तू जड़ निकाल दे। वो पानी में नदी चलती थी तो उसके पास बैठ के उसको बताता, इनको साफ़ कर दे, इसकी हड्डी भी निकाल दे। तो दस रुपए में सारा काम हो जाता था। तो वो जड़ें ला करके वो घर पे उसको मैं सुखा लेता, सुखाने के बाद पाउडर में उसको परिणत कर लेता था। अब मेरा देखिए जंगल में जाना होता नहीं है और फिर भी कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती। ऐसा संसार में कोई काम नहीं है जो नहीं होता, वो सब चीज संभव है। अगर आपने सोच लिया कि इस काम को करना है तो वो काम आप निश्चिंत करेंगे, इसमें कोई दो राय है नहीं। और मेरी डिक्शनरी में असंभव नाम का कोई शब्द नहीं। हाँ, अब रहा सवाल, ठीक है अपन नहीं जा सकते तो और लोग तो जा सकते हैं, उनसे सतावरी आराम से आप मंगा लीजिए, उनको सौ दो सौ चार सौ रुपया जो भी है वो दीजिए और उसको टाट से आप धो लीजिए, छिलका हटाए। छिलका हटाने के बाद उसको यूँ करें, यूँ करते ही अंदर एक लकड़ी सी दिखेगी, उसको यूँ करते ही लंबी की लंबी वो यूँ निकल जाएगी। वो आप यूँ मान के चलो कि दो किलो शतावरी की जड़ों में से वो अस्थि निकालने में मुश्किल से आधी घंटा से ज्यादा नहीं लगेगा। उसके बाद उन जड़ों को आप सुखा लें और पाउडर बना लें। वो जो शतावरी बनेगी आपकी पाउडर, हंड्रेड नहीं हंड्रेड टेन परसेंट आपका हर काम जो आपको प्रॉब्लम है उसको ठीक करने की शक्ति रखेगी। ये जो बाजार में जितने भी शतावरी आती है, आपके सामने पिसी हुई शतावरी सफेद रंग की आती है तो आप और हम दोनों खुश हो जाते हैं। कोई भी अस्थि नहीं निकालता, इतनी न तो पंसारी को टाइम, इतना न किसी को कोई लेबर दे सकता, न कुछ और कर सकता। ये कोई खास व्यक्ति ही ये काम कर सकते हैं। दोस्तों, मैंने आज सतावरी, इसको महासतावरी भी कहते हैं, सतावरी भी कहते हैं। और एक जाते जाते मैं एक आपको और बहुत बढ़िया बात बता देता हूँ, शायद आपको मालूम नहीं। अरे लोग कितने आगे हैं और हम कितने पीछे हैं। अमेरिका के अंदर और इंग्लैंड के अंदर जो सुबह का नाश्ता होता है उसके अंदर इतने इतने टुकड़े शतावरी के रखते हैं, चाइना के अंदर भी रखते हैं।
प्लेट भर के रखते हैं। आप किसी से भी कंफर्म कर सकते हैं। तो वो लोग इतने कब से इस चीज को काम में ले रहे हैं तो बाकायदा वहां जो सतावरी होती है वो थोड़ी ये अंगूठे के टाइप की मोटी होती है, मोटी होती है और उसकी अस्थि निकाल करके और उसके ऐसे ताजी सतावरी, सूखी का नहीं, ताजी सतावरी के गुट्टे करके और सलाद के रूप के अंदर नाश्ते के अंदर देते हैं। तो कितने भाग्यशाली हैं वो लोग। तो अब आप भी घर के अंदर भी सतावरी लगा सकते हैं। अरे करने वाला तो बहुत बुरा होता है, आसमान से तारे भी तोड़ के ला सकता है। दोस्तों, आपको मेरे दोनों भाग अगर अच्छे लगते हों, जिस तरह मैंने आज आपको समझाया, आपको इस तरह कोई नहीं समझाता, कोई आपको नहीं कहेगा कि नाश्ते के अंदर सतावरी के गुट्टे रखते हैं, कोई नहीं कहेगा, क्योंकि इतना समझने के लिए बहुत आदमी को मकसद करनी पड़ती है। दोस्तों, मेरे वीडियो को सब्सक्राइब कीजिएगा और कोई सतावरी के विषय में कोई बात जाननी है, मैं हर वीडियो के पीछे नीचे की तरफ टाइम देता हूँ, फिर मुंह से बोल देता हूँ। मेरा बात करने का समय सुबह छह बजे से लेके और सुबह आठ बजे तक, बीच में एक बार पेशाब करने जाता हूँ। आप फोन लगाएं, यदि नहीं लगा तो आप दो मिनट बाद लगा लें। दो घंटा मैं जगह नहीं छोड़ता हूँ और हर एक को मैं जवाब देता हूँ, हर एक का सवाल का जवाब देता हूँ। अब आप ये नहीं कहें कि दिन भर ही मैं मोबाइल पे बैठा रहूं, मेरे में अब इतनी शक्ति नहीं कि मैं दिन भर एक मिनट के अंदर तीन कॉल आते हैं। अब आप बताइए, मैं एक एक आदमी को कम से कम समझाऊंगा तो पांच पांच मिनट तो लगेंगे। तो मैं कोई काठ का आदमी नहीं, मैं भी एक हाडमांस का पुतला हूं। आप मेरे वीडियो को सब्सक्राइब कीजिए। थैंक्स।